Welcome back editors, आ चुका हूँ एक और नया शानदार स्टेटस एडिटिंग ट्यूटोरियल लेकर। दोस्तों आज वीडियो में हम Mai Phir Bhi Tumko Chahunga गाने के लोफी एस्थेटिक बीट सिंग पे text animation plus beat sync status video create करने वाले हैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही कमाल का और इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसे आप अंत तक जरूर देखें और ऐसे बेहतरीन स्टेटस एडिटिंग ट्यूटोरियल देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर इनेबल कर दीजिए।
तुम मेरे हो इस पल मेरे हो, कुछ ऐसा हो तुम तुम ना रहो, कुछ ऐसा हो आए चलते चलते हम खो जाएं।
तो दोस्तों अगर आपको प्रीव्यू वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए। अगर आपको प्रीव्यू वाला स्टेटस डाउनलोड करना है तो इसको मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों स्टेटस बनने के लिए जो सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट लगेगा, सेकी पे एक प्रीसेट लिंक लगेगी या जो भी मटेरियल्स लगने वाले हैं वो सभी आपको हमारे ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएंगे। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने जो वेबसाइट की लिंक दी है उस लिंक पे क्लिक करने पर आपके सामने एक पोस्ट ओपन हो जाएगी। उस पोस्ट में आपको सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट, सेकी पैक प्रीसेट और ऑल मटेरियल्स मिल जाएंगे। आप सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट और सेकी पैक प्रीसेट को Alight Motion एप्लीकेशन में इंपोर्ट करके रखिए और ऑल मटेरियल्स को डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों सबसे पहले आपको इंपोर्ट किए हुए सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन करना होगा। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में कहा, Mai Phir Bhi Tumko Chahunga ये वाला गाना है आज के वीडियो के लिए, और जहाँ पर भी बीट चेंज होते हैं वहाँ पर हमने ऑलरेडी बीट मार्क ऐड कर दिए हैं। दोस्तों शुरू के जो छः बीट्स है दस पॉइंट उन्नीस सेकंड तक पहले छः बीट्स, उन छः बीट्स में हम लिरिक्स ऐड करने वाले हैं। उसके बाद दस पॉइंट उन्नीस से लेकर एंड तक हम इमेजेस ऐड करके उन पर इफेक्ट्स लगा देने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लिरिक्स ऐड करते हैं। लिरिक्स ऐड करने के लिए जहाँ से लिरिक्स स्टार्ट होते हैं जीरो सेकंड से वहाँ पर आ जाना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, टेक्स्ट में जाना है और दोस्तों आपको गाने को सुनना होगा। गाने को सुनने के बाद आपको लिरिक्स को टाइप कर लेना है। हमारा पहला लिरिक्स है तुम मेरे, ये वाला लिरिक्स टाइप करने के बाद जो कलर का ऑप्शन होता है उस पर, उस पर क्लिक कर दीजिए और व्हाइट कलर को सिलेक्ट कर दीजिए। या जो भी आप कलर आपको सिलेक्ट करना है वो आप कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों कलर सिलेक्ट करने के बाद एटीन पी टी जो साइज होती है उस पर क्लिक करके इसकी साइज को आपको फोर्टी एट तक कर देना है। साइज फोर्टी एट करने के बाद रोबोट रेगुलर जो हमारा फॉन्ट का ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करके व्यू ऑल फॉन्ट्स में जाइए। और दोस्तों आज के वीडियो के लिए हम द बैसी ये वाला बैसी फॉन्ट्स यूज करने वाले हैं।
इस फॉन्ट को अगर आपको डाउनलोड करना है तो इसको मैं ऑल मटेरियल्स में दे दूंगा। ऑल मटेरियल्स से आपको फॉन्ट को डाउनलोड करना है। और Alight Motion एप्लीकेशन में फॉन्ट कैसे इंपोर्ट करते हैं अगर आपको पता नहीं है तो इसके ऊपर मैंने पहले से वीडियो बना रखा है, उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों फॉन्ट सॉरी लिरिक्स ऐड करने के बाद आपको ओके कर देना है। लिरिक्स ऐड करने के बाद ओके कर देने के बाद सिंपली से जाना है आपको पहले वाले बीट मार्क पर और उसका एक्स्ट्रा पार्ट होगा जो उसको कट कर दीजिए। ये करने के बाद मूव एंड ट्रांसफर में जाकर इसके साइज को अगर आपको बढ़ाना है तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। साइज को बढ़ाने करने के बाद इस तरह से आपको इसको मिडल में अच्छी तरह से सेट कर देना है। ये करने के बाद दोस्तों आपको सेक इफेक्ट प्रीसेट को ओपन कर लेना है और जो हमने इफेक्ट्स कॉपी किए थे या, या सेक इफेक्ट प्रीसेट में मैंने जो इफेक्ट दिए है Techno Jay नाम की लेयर पे, उस इफेक्ट्स को आपको कॉपी कर लेना है। इस इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए और जो हमने पहला लिरिक्स ऐड किया है उसको सिलेक्ट करके पेस्ट इफेक्ट्स कर दीजिए। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद सिंपली से दोस्तों आपको क्या करना है, उस लेयर को सिलेक्ट कर लेना है लिरिक्स वाले, और जो रेक्टेंगल डबल रेक्टेंगल शेप वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करके इसको कॉपी लेयर कर दीजिए। कॉपी लेयर करने के बाद दोस्तों सिंपली से आपको नेक्स्ट वाले बीट मार्क पर जाइए और उसी ऑप्शन पर क्लिक करके इसको पेस्ट लेयर कर दीजिए। लेयर को पेस्ट करने के बाद उसके अगले वाले बीट मार्क पर जाना है और टाइमर वाले ऑप्शन की मदद से इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट होगा उसको कट कर दीजिए। ये करने के बाद दोस्तों आपको एडिट टेक्स्ट में जाना है और इसको इरेज कर देना है। इरेज करने के बाद अगला लिरिक्स आपको लिखना है, तो अगला लिरिक्स है हमारा हो इस पल। तो अगले लिरिक्स को लिख लेने के बाद दोस्तों सिंपली से आपको क्या करना है, इसको अगर ये मिडल में नहीं है तो इसको मिडल में अच्छी तरह से सेट कर देना है, अगर है तो ठीक है, और इसके साइज आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरह से आपको आगे के जो और बचे हुए चार बीट्स होंगे, कुल छः बीट्स है हमारे, तो उन छः के छः बीट्स को आपको यहाँ पर एडिट कर देना है। इस तरह से टाइमर वाले ऑप्शन की मदद से इसकी साइज़ अगर कम है तो बढ़ा देने हैं, अगर ज़्यादा है तो कट कर देने हैं। दोस्तों इस तरह से आपको ये वाला प्रोसेस एंड तक कर देना है। दोस्तों छः के छः लिरिक्स ऐड करके मैं आपको आगे का प्रोसेस समझा देता हूँ, तब तक के लिए वीडियो स्किप कर देता हूँ।
A few moments later.
तो दोस्तों सभी लिरिक्स ऐड करने के बाद हमें लिरिक्स में थोड़ा सा कलर इफेक्ट दे देना है। जो टेक्स्ट रे होते हैं, देखिए दोस्तों व्हाइट कलर के, उनमें इफेक्ट्स ऐड करने, कलर इफेक्ट देने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली से स्टार्टिंग में आना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और रेक्टेंगल शेप को ऐड कर लीजिए। रेक्टेंगल शेप को ऐड करने के बाद तीन डॉट पे क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन पर इनेबल कर दीजिए। कलर एंड फिल्म में जाकर जो भी कलर आपको सिलेक्ट करना है उसको कर, इस कलर को सिलेक्ट कर लीजिए। कलर को सिलेक्ट करने के बाद जहाँ तक हमारे लिरिक्स है दस पॉइंट उन्नीस सेकंड तक, वहाँ तक इसको एक्सटेंड कर दीजिए। एक्सटेंड करने के बाद दोस्तों सिंपली से आपको इफेक्ट्स में जाना है, ऐड इफेक्ट में जाकर कलर एंड लाइट में ह्यू शिफ्ट वाले इफेक्ट को स्टैंडर्ड सेटिंग पे ऐड कर देना है। इसको स्टैंडर्ड सेटिंग पे ऐड कर देने के बाद इसमें हमें की फ्रेम्स की मदद से इफेक्ट लगाना है। तो दोस्तों आपको स्टार्टिंग में जो रेक्टेंगल शेप के स्टार्ट होता है वहाँ पर एक एनिमेशन लगा दीजिए और जहाँ पर रेक्टेंगल शेप एंड होता है दस पॉइंट उन्नीस सेकंड पर वहाँ पर एक की फ्रेम लगाकर इसकी वैल्यू को ह्यू शिफ्ट को आपको इंक्रीज कर देना है। करीब करीब टू एक्स थ्री एक्स जितना ज़्यादा आप एक्सटेंड करेंगे उतने ज़्यादा कलर चेंज होंगे। दोस्तों मैं इतनी रख देता हूँ इसकी साइज़ को। दोस्तों ये करने के बाद सिंपली से आपको क्या करना है, उसी रेक्टेंगल शेप को ऐड सिलेक्ट कर लेना है। ब्लेंडिंग एंड ऑपेसिटी में जाकर कॉन्ट्रास्ट में इसको ओवरले पे सिलेक्ट कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हमारा जो रिज थे उसमें कलर इफेक्ट लग चुका है।
दोस्तों यहाँ पर हमारा काम होगा अब लिरिक्स का पूरा काम यहाँ पर लिरिक्स हमारे ऐड हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, दस पॉइंट उन्नीस सेकंड से एंड तक जो हमारे दस बीट्स है उन दस बीट्स में हम फोटोज ऐड करेंगे, दस फोटो। तो फोटोज ऐड करने के लिए आपको इमेज एंड वीडियो में जाकर जिन भी जिस भी हीरोइन पर आपको जिनके भी फोटोज पर ये वाला वीडियो बनाना है उन हीरोइन की इमेजेस को आपको वन बाय वन सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आज के वीडियो में हम अनुपमा परमेश्वरन की इमेजेस यूज करने वाले हैं। अगर आपको ये इमेजेस चाहिए एचडी क्वालिटी में तो उनको मैं ऑल मटेरियल्स में दे दूंगा जिप फाइल के द्वारा। सिर्फ आपको जिप फाइल को डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है, सभी इमेजेस आपके क्लिक में अपने मोबाइल में सेव हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आपको आपको अपने मोबाइल से 4K full HD images create करने हैं तो इसके ऊपर भी मैंने पहले से वीडियो बना रखा है, उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों सिंपली से आपको इमेज को सिलेक्ट कर लेना है। इमेज को सिलेक्ट करने के बाद प्लस वाला आइकॉन पे क्लिक करके इमेज को ऐड कर लीजिए। राइट साइड वाले तीन डॉट पे क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन पे इनेबल कर दीजिए। नेक्स्ट वाले बीट मार्क पर जाकर इमेज का आगे वाला एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर दीजिए। और जिन भी इमेज का जो एक्स्ट्रा पार्ट यानी कि जो जो भी इमेज अगले वाले बीट मार्क तक नहीं है दोस्तों उनकी ड्यूरेशन को आपको एक्सटेंड कर देना है कुछ इस तरह से। अगर इसकी नहीं है तो आपको नेक्स्ट वाले बीट मार्क पर जाकर इस वाले बटन की मदद से ड्यूरेशन को बढ़ा देना है। दोस्तों मैं दस के दस इमेजेस को ऐड करके आपको आगे का प्रोसेस समझ देता हूँ, तब तक के लिए वीडियो स्किप कर देता हूँ।
A few moments later.
तो दोस्तों सभी इमेजेस ऐड करने के बाद अब हमें इन इमेजेस में इफेक्ट्स लगा देने हैं। इफेक्ट्स लगाने के लिए मैंने जो आपको सेक इफेक्ट प्रीसेट प्रोवाइड की है उसको ओपन कर लीजिए। सेक इफेक्ट प्रीसेट में आपको दो इमेजेस मिल जाएंगे, दोनों भी इमेजेस पर हमने अलग अलग इफेक्ट्स ऐड किए हुए हैं। दोस्तों आपको सबसे लास्ट वाले यानी कि सेकंड नंबर वाले हीरोइन की इमेज पे क्लिक करके इन इफेक्ट्स को कॉपी कर लेना है। इन इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए। और दोस्तों ये इफेक्ट हमें सिर्फ तीन ही इमेजेस पर लगाना है। तो दोस्तों सिंपली से आपको जाना है जहाँ पर बीट्स की यानी कि जो फोटोज़ की ड्यूरेशन है वो कम है वहाँ पर जाना है, यानी कि इक्कीस पॉइंट जीरो एक पर, और उस इमेज पे क्लिक करके उसको पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको जाना होगा तेईस पॉइंट तेरह वाले बीट मार्क पर और जो इमेज की ड्यूरेशन कम है उस पर आपको ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है। उसके बाद जाना है पच्चीस पॉइंट चौबीस सेकंड वाले इमेज पर और आपको ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है। दोस्तों इन तीन इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट करने के बाद सेक इफेक्ट प्रीसेट को ओपन कर लीजिए और पहला जो हीरोइन का फोटो है उसके इफेक्ट्स को कॉपी कर लीजिए। उसके इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद हमारे सॉन्ग बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए और जो बची हुई हमारी आ, सात इमेजेस होगी उन सातों के सातों जो ड्यूरेशन में ज़्यादा है उस सातों के सातों इमेज पर आपको ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देना है। दोस्तों इन सात इमेज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देने के बाद हमारे सभी इमेज में सभी इफेक्ट पेस्ट हो जाएंगे। सिर्फ आपको अपना यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम जो लोगो ऐड करना है उसको ऐड करके एंड तक एक्सटेंड कर दिया दोस्तों हमारा पूरा स्टेटस बनकर रेडी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना स्टेटस सेव करने के लिए राइट साइड में सेटिंग के बगल में शेयर वाला आइकॉन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। वीडियो में जाना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। वीडियो में जाना है, वीडियो को export resolution one zero eight zero pixel select कर दीजिए। अगर आपके मोबाइल में सपोर्ट नहीं करेगा दोस्तों आप सेवन ट्वेंटी पिक्सल में वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हो। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर इनेबल कर दीजिए। दोस्तों मिलता हूँ एक और ऐसे बेहतरीन स्टेटस एडिटिंग ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए एडिटिंग करते रहो, अपने भाई को मत भूल जाना। जय हिंद।